Hello friends, welcome to nursing study. आज की वीडियो मैं शेयर कर रही हूँ important question of nursing foundation या फंडामेंटल ऑफ नर्सिंग सब्जेक्ट के, और एग्ज़ाम के लिए कौन-कौन से क्वेश्चन जो है वो मोस्ट इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं, वही सभी क्वेश्चंस हम डिस्कस करने वाले हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन है इसमें fever and types of fever. तो आपसे रिगोर या फिर फीवर पूछा जा सकता है एग्जाम में, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं और बहुत बार रिपीट होता है ये क्वेश्चन। फीवर से रिलेटेड क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है, इसके आपने टाइप्स भी बताने हैं और इसको एक्सप्लेन भी आपने करना है। क्वेश्चन नंबर टू है define infection and types of infection. Infection क्या होता है और कितने टाइप्स के इन्फेक्शन होते हैं, और इसमें आपसे कि आप इन्फेक्शन से कैसे बचा जा सकता है या फिर हॉस्पिटल एक्वायर्ड इन्फेक्शन कौन-कौन से हैं। तो इन्फेक्शन से रिलेटेड क्वेश्चन जब आप प्रिपेयर कर रहे हैं तो आप ये क्वेश्चन भी ज़रूर प्रिपेयर कीजिए। क्वेश्चन नंबर थ्री है pain and types of pain. Pain क्या होता है और कितने टाइप्स के पेन होते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर है role and the function of nurse. बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, या तो आपसे रोल पूछा जाएगा या फिर फंक्शन ऑफ नर्स पूछा जा सकता है या फिर आपसे क्वालिटी ऑफ नर्सेज पूछा जा सकता है क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ है hospital admission and discharge procedure. ठीक है, हॉस्पिटल से रिलेटेड आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा जिसमें आपसे एडमिशन प्रोसीजर पूछा जा सकता है या फिर डिस्चार्ज प्रोसीजर पूछा जा सकता है। क्वेश्चन नंबर सिक्स है record and reports. Record and reports आपने Nursing Foundation में भी पढ़ा होगा, सेम क्वेश्चन है, आप वो क्वेश्चन यहाँ पर भी आप लिख सकते हैं या फिर यहाँ का क्वेश्चन आप कम्युनिटी हेल्थ नर्सिंग में भी लिख सकते हैं। ठीक है, तो इसमें कोई भी डिफरेंस नहीं है, सेम क्वेश्चन है, आप सेम टू सेम लिख सकते हैं इसमें। क्वेश्चन नंबर सेवन है हाइजीन। हाइजीन क्या होता है, ठीक है, कैसे मेंटेन की जा सकती है। और उसके बाद क्वेश्चन नंबर एट आता है नर्सिंग प्रोसेस या फिर नर्सिंग डायग्नोस कैसा होता है, नर्सिंग प्रोसेस के स्टेप्स कौन-कौन से हैं वो भी इसमें आप एक्सप्लेन कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन है communication and barrier of communication and types of communication. Communication क्या होता है और कौन-कौन से बैरियर हैं, यानी कि बैरियर यानी कि कम्युनिकेशन के दौरान क्या-क्या चीज़ें हैं जो कि कम्युनिकेशन को रोकती हैं या फिर कम्युनिकेट नहीं होने देती हैं, तो बैरियर ऑफ कम्युनिकेशन क्या है और कितने टाइप्स के कम्युनिकेशन होते हैं, ये क्वेश्चन आपने यहाँ पर एक्सप्लेन करना है। क्वेश्चन नंबर टेन है वाइटल साइन। वाइटल साइन आप स्टार्टिंग से आप पढ़ रहे हैं, वाइटल साइन क्या होते हैं, कितने टाइप्स के होते हैं और नॉर्मल रेंज कितनी होती है, हर एक का आपने अलग-अलग मेंशन करना है। ठीक है, जैसे फी आपका रेस्पिरेटरी सिस्टम, सॉरी रेस्पिरेशन क्या है, नॉर्मल रेस्पिरेशन कितनी होनी चाहिए, हार्ट रेट कितना होना चाहिए, तो एक एक को वाइटल साइन को आपने हेडिंग दे करके उसको अच्छे से एक्सप्लेन करना है। नेक्स्ट आता है बेड सोर। बेड सोर क्या होता है, कितने टाइप्स के होते हैं, ठीक है, और नर्सिंग की क्या रोल होते हैं या फिर नर्सिंग में क्या मैनेजमेंट होगी, नर्सिंग मैनेजमेंट कैसे होगी बेड सोर कंडीशन में। उसके बाद आता है बर्न। बर्न क्या है और क्या मैनेजमेंट है, स्टेजेस ऑफ बर्न क्या है।
तो आप इसमें, इसलिए मैंने बर्न्स लिखा है एक क्वेश्चन, और यानी कि आपने इसको कंप्लीट करना है क्वेश्चन को, टाइप्स हैं, ठीक है, स्टेजेस हैं, तो जो भी क्वेश्चन आपका बन रहा है बर्न से वो आपने कंप्लीट करना है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है इम्यूनाइजेशन शेड्यूल। इम्यूनाइजेशन शेड्यूल जो कि आपने माइक्रोबायोलॉजी में भी पढ़ा होगा, आपने कम्युनिटी हेल्थ नर्सिंग में भी पढ़ा है और Nursing Foundation में भी पढ़ा है, तो सेम क्वेश्चन है, कोई भी चेंजेस नहीं है। अगर आपने माइक्रोबायोलॉजी में इसे याद किया है या फिर आपने कम्युनिटी में इसे याद किया है तो आप सेम टू सेम यहाँ पर आप ये वाला क्वेश्चन लिख सकते हैं। बायोमेडिकल वेस्ट मैनेजमेंट भी सेम है, ठीक है, यही आप Nursing Foundation में पढ़ते हैं और माइक्रोबायोलॉजी में भी पढ़ते हैं और कम्युनिटी हेल्थ नर्सिंग में भी आप ये क्वेश्चन पढ़ते हैं, तो सेम क्वेश्चन रहेगा यहाँ पर बायोमेडिकल वेस्ट मैनेजमेंट, ठीक है, सेम टू सेम आप यहाँ पर भी लिख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है पेन मैनेजमेंट, ठीक है, पेन क्या होता है और उसकी मैनेजमेंट कैसे की जा सकती है। नेक्स्ट आता है बेड मेकिंग और principle of bed making. Bed making क्या होता है, कैसे की जाती है, क्या क्या प्रिंसिपल्स होते हैं। नेक्स्ट आता है फर्स्ट एड का क्वेश्चन है, golden rule of first aid, बहुत बार रिपीट होता है। एक क्वेश्चन अगर आपसे फर्स्ट एड का कोई एक या तो फिर दो क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं, तो इसमें से जो फर्स्ट एड के क्वेश्चन होते हैं वो golden rule of first aid पूछा जा सकता है, या फिर आपसे फ्रैक्चर पूछा जा सकता है, या फिर वुंड पूछा जा सकता है, टाइप्स ऑफ वुंड पूछा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वालिटी ऑफ नर्सेज, नर्सेज की क्या क्या क्वालिटीज़ होती हैं। नेक्स्ट है यहाँ पर wound and types of wound है, fracture and types of fracture. तो फ्रैक्चर का जो क्वेश्चन है फर्स्ट एड का क्वेश्चन होता है, इसमें इमेजेस भी होती हैं कि टाइप्स ऑफ फ्रैक्चर, और तो आप यहाँ पर यानी कि जो डायग्राम्स होते हैं डायग्राम भी आप यहाँ पर बना सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है नर्स पेशेंट रिलेशनशिप, ठीक है, नर्स पेशेंट रिलेशनशिप क्या होता है। नेक्स्ट आता है स्टेरिलाइजेशन एंड डिसइंफेक्शन, तो ये क्वेश्चन भी आपने Nursing Foundation में, कम्युनिटी हेल्थ नर्सिंग में भी पढ़ा है, माइक्रोबायोलॉजी में भी पढ़ा है, तो सेम क्वेश्चन स्टेरिलाइजेशन डिसइंफेक्शन आप यहाँ पर लिख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है enema and types of enema. तो अनीमा क्या होता है, इसके कितने टाइप्स होते हैं, तो थोड़ा सा इसे एक्सप्लेन कर सकते हैं नंबर के अकॉर्डिंग कि कितने नंबर का आपका क्वेश्चन है उसके अकॉर्डिंग आप इसे एक्सप्लेन कर सकते हैं। इसके बाद हम देख लेते हैं टर्म्स। तो यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स है जो कि आपसे टू टू मार्क्स में पूछी जाती हैं, तो आपने जस्ट इनकी डेफिनेशन ही आपने बतानी है। जैसे कि हेल्थ है, हेल्थ की डेफिनेशन आपने एक्सप्लेन करनी है, और अगर आप हेल्थ से रिलेटेड कुछ और भी लिखना चाहते हैं कि नॉर्मल या फिर हेल्दी हेल्थ को कैसे मेंटेन किया जा सकता है, क्या फूड लिया जा सकता है, तो जो आप लिखना चाहें आप लिख सकते हैं। लेकिन अगर आपके पास टाइम कम है तो सिर्फ आप डेफिनेशन लिखिए कि हेल्थ क्या होता है। इस तरह से सेकंड क्वेश्चन है पल्स। पल्स क्या होता है, ठीक है, और कौन कौन सी साइट से पल्स को मेजर किया जा सकता है वो आप एक्सप्लेन कर सकते हैं इसमें, ठीक है। कोशिश कीजिए थोड़ा सा क्वेश्चन को एक्सप्लेन करके लिखने की, जैसे कि आपने पल्स लिख रहे हैं, पल्स होता क्या है, आपने इतना लिखा, टर्म्स पूछी हैं तो आपने पल्स एक्सप्लेन कर दिया, लेकिन अगर आपको मार्क्स अच्छे चाहिए तो आप पल्स की साइट भी लिख सकते हैं कि कौन कौन सी साइट से पल्स जो है वो मेजर की जाती है। इसी तरह से इम्यूनिटी है, इम्यूनिटी क्या होता है ये आपने एक्सप्लेन करना है, और इन्फेक्शन क्या है और इन्फेक्शन को कैसे कंट्रोल किया जा सकता है, साइट ऑफ इन्फेक्शन कैसे कैसे हो सकते हैं। रिगोर, ठीक है, टाइप्स ऑफ रिगोर, रिगोर यानी कि फीवर यहाँ पर पूछा गया है, टाइप्स ऑफ फीवर आप लिख सकते हैं। अनीमा है, अनीमा को एक्सप्लेन कीजिए कि अनीमा क्या होता है, और इसमें आप अनीमा के टाइप्स लिख सकते हैं। टाइप्स को एक्सप्लेन करने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ आप उनके नाम नाम ही लिख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन है हॉस्पिटल, हॉस्पिटल क्या होता है और इसमें प्रोसीजर आप लिख सकते हैं, यानी कि एडमिशन प्रोसीजर या फिर discharge procedure. Vital sign, vital sign कितने टाइप्स के होते हैं, कैसे मेजर किया जा सकता है, स्केल क्या होता है, ये आप लिख सकते हैं। नेक्स्ट आता है डिसइंफेक्शन क्या होता है, हाइपोक्सिया, ठीक है, पैरेक्सिया एंड प्रिकॉशन। तो ये कुछ टर्म्स हैं जो कि आपसे Nursing Foundation में पूछी जा सकती हैं, और बाकी बेसिक चीज़ें हैं जो आप रोज़ पढ़ते हैं नर्सिंग में। तो इस तरह से Nursing Foundation के जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं वो मैंने आपके साथ शेयर किए हैं। तो अगर आपका स्क्रीनशॉट आप इसका लेना चाहते हैं तो आप ले सकते हैं। तो आज की वीडियो में इतना ही। I hope ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहेगा। Thank you for watching.